Study Himachal की एक और सीरीज में आपका स्वागत है। दोस्तों आज डिस्कस करने वाले हैं Himachal Pradesh public service commission PGT paper one के बारे में। आज हम Full Length Mock Test देखने वाले हैं, जहां पे टोटल 50 क्वेश्चन रहेंगे, 100 मार्क्स से एक पेपर रहेगा। आप हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हैं, साथ में आपको ऑनलाइन क्विजेज़ के लिंक भी मिलेंगे वो टेस्ट सीरीज़ के बीच में ही, और साथ में या आप कोर्स भी ज्वाइन करना चाहते हैं तो इस नंबर पर आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। ठीक है, पीजीटी के क्विज का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलो शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, देखिए पहला प्रश्न है कि in which state is the Guru Shikhar peak located. Guru Shikhar जो शिखर है इस किस राज्य में स्थित है? राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश या महाराष्ट्र। देखिए वीडियो को आप पॉज करके सोच सकते हैं। जो इसका आंसर होगा ए होगा, राजस्थान में स्थित है। जो गुरु शिखर पीक है वो स्थित है अरबुड़ा माउंटेन में, राजस्थान में। ठीक है, अरबुड़ा माउंटेन राजस्थान में स्थित है और ये हाईएस्ट पॉइंट है अरावली रेंज का भी, ये भी इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो ए इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए सेकंड क्वेश्चन में क्या कह रहा है, हमारे पास दो लिस्ट दी गई है, लिस्ट वन और लिस्ट टू। एक में बताया गया है माउंटेन पास और दूसरे में बताई गई है स्टेट। देखिए इनको आपने क्रॉस करना है कि जो ये माना पास है किस स्टेट में पड़ती है। देखिए हमने हिंदी और इंग्लिश में दोनों में लिखा हुआ है, बट थोड़ा सा स्पेस कम है तो आपको इंग्लिश में ही बता देता हूँ। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आप हिंदी में पढ़ना चाहते हैं तो हिंदी में पढ़ सकते हैं, मैं अभी इंग्लिश में बता रहा हूँ। देखिए जो इसका जो आपने क्रॉस करना है ये कहाँ पे किसके साथ, किस जो ये पास है किस स्टेट के साथ मिलता है। देखिए जो माना पास है, माना पास के बारे में बात करूँ, ये उत्तराखंड में स्थित है। कहाँ पे? उत्तराखंड में स्थित है और इसे क्या बोलते हैं, चिरवित्या पास भी कहा जाता है। क्या पास कहा जाता है? चिरवित्या। दूसरा नाम क्या है माना पास का? चिरवित्या पास। देखिए जो माना पास है वो जो नंदा देवी बायोस्फीयर है उसके भीतर ही ये स्थित है। मतलब कि जो माना पास है लोकेटेड है within Nanda Devi biosphere reserve जो उत्तराखंड में स्थित है उसके भीतर ये स्थित है। अब बात करते हैं नाथुला के बारे में। देखिए जो नाथुला पास है ये सिक्किम में स्थित है। कहाँ पे स्थित है? सिक्किम में स्थित है। ठीक है, नाथुला पास सिक्किम में स्थित है। और ना जो नाथू है, देखिए इसके बारे में थोड़ा इंपॉर्टेंट है, थोड़ा आपको समझना पड़ेगा। देखिए जो Nathu, N A T H U plus ला, देखिए जो नाथू का मतलब होता है, इसका मतलब होता है लिसनिंग ईयर, सुनने वाले कान, और ला का मतलब होता है पास। ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। अब बात करते हैं जोजिला की। देखिए जोजिला पास जो है श्रीनगर और लेह को, जो यूनियन टेरिटरी है लेह, उसको कनेक्ट करता है, सॉरी सॉरी दोस्तों, ये क्या जोजिला पास है जो श्रीनगर और लेह को कनेक्ट करता है, इतना आपको याद रखना है। और आपकी बात है शिपकिला जो पास है ये कहाँ पे है, किन्नौर में पड़ता है। ये सतलुज रिवर जो एंटर होती है इंडिया में फ्रॉम तिब्बत, उसके पास ही है ये शिपकिला पास। तो इसका जो आंसर होगा सी आंसर होगा। आ, सी जो माना पास है उत्तराखंड में है, ठीक है। जो नाथुला है वो कहाँ पे है, सिक्किम में है। जोजिला पास कहाँ पे हुआ, जोजिला पास है आपका जम्मू कश्मीर में, और, और शिपकिला जो हुआ वो हुआ हिमाचल प्रदेश में। तो इसका जो आंसर होगा सी आंसर होगा, याद रखना सी इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है कि which state of India has border three country namely Nepal, Bhutan and China. Bharat के किस राज्य की सीमा तीन देश देश नेपाल, भूटान और चीन से लगती है? देखिए इसका जो आंसर होगा सिक्किम होगा। देखिए सिक्किम एक नॉर्दर्न स्टेट है इंडिया की और शेयर करता है बाउंड बाउंड्रीज किसके, जो बॉर्डर शेयर करता है थ्री कंट्री के साथ करता है सिक्किम, जैसे नेपाल, भूटान और चाइना के साथ शेयर करता है। उत्तरा अगला बात करूं, देखिए मेघालय की बात करें, जो मेघालय शेयर करता है बॉर्डर किसके साथ, बांग्लादेश के साथ शेयर करता है। और बात करें अरुणाचल प्रदेश की, देखिए अरुणाचल प्रदेश किसके साथ शेयर करता है बॉर्डर, म्यांमार के साथ, चाइना के साथ और भूटान के साथ, तीन कंट्री के साथ करता है। पश्चिम बंगाल के बारे में बात करें, जो पश्चिम बंगाल है, वेस्ट बंगाल है, भारत के ईस्ट में पड़ता है, ये करता है नेपाल, भूटान एंड बांग्लादेश के साथ ही ये भी शेयर करता है बाउंड्रीज। तो जो हमने क्वेश्चन में क्या पूछा था, नेपाल, भूटान और चीन के साथ कौन सा जो भारत की स्टेट है शेयर करती है बाउंड्री, वो है सिक्किम करती है। तो इसका जो आंसर होगा डी इसका आंसर होगा। क्या आंसर होगा, डी इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है, which article of the Indian Constitution prescribes eligibility conditions for re-election to the post of the President of India? भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत के राष्ट्रपति के पद पर पुनः चुनाव के लिए पात्रता शर्तें निर्धारित करता है? वो करता है अनुच्छेद सत्तावन, आर्टिकल 57। देखिए आर्टिकल 57 के बारे में बात करें, जो अनुच्छेद सत्तावन राष्ट्रपति के पुनः चुनाव की पात्रता शर्तों से संबंधित है। इसमें कहा गया है कि कोई भी व्यक्ति जो राष्ट्रपति के रूप में पद धारण करता है या कर चुका है, इस संविधान के अन्य प्रावधानों के अधीन उस पद के लिए फिर से चुनाव के लिए पात्र होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
कि what is the minimum age requirement to become the prime minister of India. देखिए प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया बनने के लिए मिनिमम एज कितनी चाहिए होती है? भारत का प्रधानमंत्री बनने के लिए 25 ईयर मिनिमम एज चाहिए होती है और इनका जो कार्यकाल होता है पाँच वर्ष का होता है। और ये जो भारत के राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और भारत की संसद को अपनी रिपोर्ट भी प्रदान करते हैं या देते हैं। और जो भारत के प्रधानमंत्री होते हैं वो भारत के जो राष्ट्रपति की उपस्थिति उपस्थिति में पद की गोपनीयता की शपथ लेते हैं। ठीक है, जो पद की गोपनीयता की शपथ कब लेते हैं? राष्ट्रपति जब प्रेजेंट होते हैं उनके सामने ही ये आ, क्या लेते हैं, शपथ लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, who prescribed over the joint session of both the houses of the parliament. Sorry, who presides over the joint session of both the houses of the parliament. संसद के दोनों सदनों के संयुक्त सत्र की अध्यक्षता कौन करता है? देखिए संसद के दो दोनों सदनों के संयुक्त सत्र की अध्यक्षता करता है वो करता है स्पीकर करते हैं। देखिए जो संसद के संयुक्त सत्र की को कौन बुलाता है? वो बुलाता है राष्ट्रपति के द्वारा बुलाया जाता है। और जो उसकी अध्यक्षता करता है वो लोकसभा के स्पीकर करते हैं। उनकी अनुपस्थिति में कौन करेगा? लोक लोकसभा के उपाध्यक्ष करेंगे, या लोकसभा के उपाध्यक्ष भी अनुपस्थित है तो उनकी उपस्थिति में राज्यसभा के उपाध्यक्ष करते हैं। ये इस अध्यक्षता की क्या करते हैं, सेशन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, how many countries are member of World Bank. देखिए वर्ल्ड बैंक के टोटल कितने कंट्री मेंबर है बताइए? 189। इसके बारे में थोड़ा सा पढ़े। जो वर्ल्ड बैंक एस्टेब्लिश्ड हुआ था वो हुआ था जुलाई 1944 को 1944 में। इसका हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी में देखने को मिलेगा। वर्ल्ड बैंक में टोटल 189 कंट्रीज हैं, मेंबर है इसकी। देखिए जो थीम है, मिशन है वर्ल्ड बैंक का, वो क्या है? By reducing the share of the global population that live in extreme poverty to three percent by twenty thirty. ये भी इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, याद रखना है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the slogan do or die was given by. देखिए जो करो या मरो का नारा किनके द्वारा दिया गया था? देखिए ये दिया गया था महात्मा गांधी जी के द्वारा दिया गया था। कहाँ पे दिया गया था? भारत छोड़ो आंदोलन में दिया गया था। देखिए भारत छोड़ो आंदोलन को अगस्त क्रांति आंदोलन के रूप में भी जानते हैं। देखिए भारत छोड़ो आंदोलन 8 अगस्त 1942 को शुरू हुआ था। ये इसका जो मेन मोटिव था क्या था? स्वतंत्रता प्राप्त करने से पहले जो महात्मा गांधी जी द्वारा शुरू किया गया, ये क्या था? लास्ट उनका जो अंतिम सब सविनय अवज्ञा आंदोलन था। देखिए 1942 में जब क्रि, क्रिप, क्रिप्स मिशन की विफलता के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बॉम्बे सत्र में भारत छोड़ो आंदोलन शुरू किया गया था। इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
देखिए कांग्रेस के उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में किसने कांग्रेस का लक्ष्य पूर्ण स्वराज घोषित किया? बताइए इसका क्या आंसर होगा। देखिए क्या इसका आंसर होगा बताइए। इसका होगा सी, जवाहरलाल लाल नेहरू। देखिए इंडियन नेशनल कांग्रेस ने उन्नीस दिसंबर उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को क्या पूर्ण स्वराज को, देखिए उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को क्या किया, पूर्ण स्वराज को लाहौर अधिवेशन या सेशन में प्रस्ताव पारित किया था। देखिए इसमें क्या हुआ था, उस समय जो इसके अध्यक्ष थे वो थे जवाहरलाल नेहरू जी थे। इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को रावी नदी के किनारे पूर्ण स्वराज क्या किया गया था, प्राप्त पारित किया गया था। कब? इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को रावी नदी के किनारे पूर्ण स्वराज पारित किया गया था और 26 जनवरी 1930 को पूर्ण स्वराज की सार्वजनिक घोषणा कर दी गई थी। देखिए कब की गई थी? 26 जनवरी 1930 को। 26 जनवरी को रिपब्लिक डे भी मनाया जाता है और जो 26 जनवरी 2024 को मनाया गया था वो पचहत्तरवां रिपब्लिक डे था। ये भी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए इस टेंथ क्वेश्चन है, इसमें ओल्डेस्ट वेदा के बारे में बताना है। यजुर्वेद है, ऋग्वेद है, सामवेद है, अथर्ववेद है। देखिए इसके बात करें तो ऋग्वेद है, सबसे ओल्डेस्ट वेद है ऋग्वेद है। सबसे पुराना वेद कौन सा है? ऋग्वेद है। इसकी रचना लगभग पैंतीस सौ वर्ष पहले हुई थी, ये भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी की सतह तक पहुंचने में कितना समय लगता है? लगभग आठ मिनट, एट पॉइंट फाइव मिनट लगते हैं, आठ मिनट। ठीक है, ये याद रखना है, जैसे आठ मिनट भी हो तो भी वो सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the which of the colour has the longest wavelength? किस रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे लंबी होती है? इसका आंसर होगा लाल होगा, डी इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। When is the national voter day observe every year? देखिए प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय मतदान दिवस कब मनाया जाता है? बताइए क्या इसका आंसर होगा। वो होगा 25 जनवरी को मनाया जाता है। कब? 25 जनवरी को मनाया जाता है। इसकी थीम भी देख लीजिए, थीम क्या है इसकी 2024 की। देखिए थीम क्या थी इसकी कि मतदान जैसा कुछ नहीं, मैं निश्चित रूप से वोट करता हूं और जो चुनावी भागीदारी के महत्व पर जोर देता है। देखिए पढ़ सकते हैं, important exam point of view से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है कि किस भारतीय को पुरुषों के world athlete of the year पुरस्कार के लिए चुना गया था? विराट कोहली, नीरज चोपड़ा, सात्विक रेड्डी या आर प्रगनंदन।
इसका होगा नीरज चोपड़ा होगा, बी इसका आंसर होगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए which state launched mobile van programme to promote natural farming. देखिए प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए किस राज्य ने मोबाइल वैन कार्यक्रम शुरू किया? देखिए मोबाइल वैन कार्यक्रम की बात करूँ तो हिमाचल प्रदेश ने शुरू किया, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब हम हिमाचल प्रदेश जीके के पंद्रह क्वेश्चन देखने वाले हैं। The present district of Una until 1966 was one of the tehsil of which of the following district in Punjab. Una का वर्तमान जिला 1966 तक पंजाब के निम्नलिखित में से किस जिले की तहसीलों में से एक था? बताइए। इसका जो आंसर होगा वो होगा होशियारपुर, बी होगा। देखिए एक नवंबर 1966 तक वर्तमान ऊना जिला पंजाब के होशियारपुर जिले की एक तहसील थी। पंजाब के पुनर्गठन के परिणाम स्वरूप ऊना तहसील सहित सभी पहाड़ी क्षेत्रों को हिमाचल प्रदेश में स्थानांतरित या ट्रांसफर कर दिया गया। इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए राजा गद्दन के प्रेम गीत में नोखू गद्दान को किस राजा द्वारा लुभाने का चित्रण है? जसवां के मान सिंह, चंबा के श्री सिंह, नूरपुर के बीर सिंह या कांगड़ा के संसार चंद। इसका जो आंसर होगा डी होगा, कांगड़ा के संसार चंद। इंपॉर्टेंट है, आप देख सकते हैं दोनों लैंग्वेज में लिखा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न है, राजा संसार चंद और महाराजा रंजीत सिंह के बीच ज्वालामुखी की संधि पर किस वर्ष हस्ताक्षर किए गए? देखिए अठारह सौ नौ ईस्वी में किए गए थे। देखिए अठारह सौ नौ ईस्वी में किए गए। जब ज्वालामुखी की संधि होगी तो दारा सिंह मजीठिया, ठीक है, क्या बनाया गया, अपॉइंट किया गया, गवर्नर अपॉइंट किया गया कि यहाँ कांगड़ा हिल स्टेट का किसके द्वारा किया गया था? महाराजा रंजीत सिंह जी के द्वारा किया गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। उत्तराखंड में भागीरथी के तट पर लक्ष्मी नारायण का मंदिर किसने बनाया था? बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Who built the temple of, of Lakshmi Narayan on the bank of the Bhagirathi in Uttarakhand? वो होगा माहे प्रकाश। माहे प्रकाश इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चंद्रा और भागा नदियां नामक स्थान पर मिलती है, बताइए। देखिए जो चंद्रा और भागा नदी है हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति जिले के टांडी में मिलती है और चिनाब नदी बनाती है। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा टांडी, ए इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए Trigarta region is drained by which of the flowing river. Hindi और इंग्लिश दोनों में है कि त्रिगर्त क्षेत्र निम्नलिखित में से किस नदी द्वारा प्रवाहित होता है? झेलम, सतलुज, ब्याज, ब्यास या रावी। देखिए त्रिगर्ता की बात करें तो वो है सतलुज, ब्यास और रावी, टू थ्री फोर होगा। तो इसका आंसर होगा बी, इसका आंसर होगा क्या होगा? बी इसका आंसर होगा। इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट क्वेश्चन देख, देखिए, रियासतों के शासकों का सोलन सम्मेलन किसकी अध्यक्षता में आयोजित किया गया था? Solan conference of the ruler of princely state was held under the chairmanship of, इसका जो आंसर होगा राजा दुर्गा सिंह होगा, तो बी इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए, where is the headquarter of Kinnaur? Kinnaur का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका आंसर होगा रिकोंगपियो, इसका आंसर होगा। Next question, who founded Sujanpur Tihra in 1748? सतारह सौ अड़तालीस में सुजानपुर टीरा की स्थापना किसने की? संसार चंद, अभय चंद, कल्याण चंद या गुलाब चंद? देखिए, जो सुजानपुर टीरा की स्थापना रखी थी वो रखी थी अभय चंद जी, तो बी इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In which district is Rupin valley located? Rupin घाटी किस जिले में स्थित है? देखिए, रूपिन घाटी की बात करें तो वो किन्नौर जिले में स्थित है, तो इसका भी ए आंसर होगा। अब बात करेंगे इंग्लिश सेक्शन के बारे में। सॉरी, अभी पांच क्वेश्चन बचे हुए हैं। Manikaran a hot water spring is situated on the bank of river Parvati river. ठीक है, जो मणिकरण है एक गर्म पानी का झरना पार्वती नदी के तट पर स्थित है, तो इसका बी आंसर होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, जो सन हेनरी लॉरेंस द्वारा सनावर स्कूल की स्थापना किस वर्ष की गई थी? अठारह सौ सैंतालीस ईस्वी में की गई थी, तो ए इसका आंसर होगा। अगला है कि Himachal government is planning to set up national cancer institute in which of the following district. देखिए, हिमाचल सरकार निम्नलिखित में से किस जिले में राष्ट्रीय कैंसर संस्थान स्थापित करने की घोषणा घो-, योजना बना रही है? कहाँ पे बनाई है? वो हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में बनाई है, जोल सप्पड़ में होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हिमाचल प्रदेश में दुग्ध उत्पादकों को आत्मनिर्भर बनाने के लिए कौन सी योजना शुरू की गई है? बताइए, इसका क्या आंसर होगा। Which scheme has been started in Himachal Pradesh to, to milk, milk producer self reliant? तो वो है हिमगंगा योजना, तो बी इसका आंसर होगा। अगला देखते हैं question, Kangra school of painting basically originated from which place? Kangra चित्रकला शैली की उत्पत्ति मूलतः किस स्थान से हुई है? डी होगा गुलेर से। अब देखेंगे इंग्लिश, इंग्लिश सेशन को देखते हैं, इंपॉर्टेंट होगा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। चलो शुरू करते हैं। अब इंग्लिश ग्रामर को समझते हैं। ये भी पंद्रह क्वेश्चन होंगे, सॉरी दस क्वेश्चन होंगे इसके। अ, पहला एक select the incorrect spelled word. देखिए इनकोरेक्ट बताना है। देखिए ये तो आपको नज़र आ गया होगा क्वेश्चन, इसको होगा परसूट। देखिए इसकी स्पेलिंग गलत है, P U R S U I T होती है। देखिए परस्यूट का मतलब होता है एक ऐसी चीज़ जो आप कर रहे हैं जिसके लिए आप टाइम स्पेंड कर रहे हैं। देखिए परस्यूट का मतलब क्या होता है, जिसमें हम अपना टाइम दे रहे हैं उसे हम परस्यूट बोलते हैं। ब्लीक का मतलब क्या होता है, सिचुएशन के हिसाब से बताएं तो निराशापूर्ण होता है। थ्रोटल का मतलब होता है क्या होता है, गला घोटना होता है। ओरिडेंस का क्या मतलब होता है, ओरिडेंस आदेश जारी हो रहे हैं, ठीक है, ओरिडेंस का मतलब होता है। तो इसका जो आंसर होगा सी होगा, ये इनकोरेक्ट है, P U R S U I T होना था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए इसमें भी इनकोरेक्टली जो वर्ड स्पेल्ड है वो बताना है। तो इसमें इनकोरेक्ट क्या नज़र आ रहा है आपको, सारे ठीक लग रहे हैं, एक ये आ रहा है। देखिए इसका जो मतलब होता है ये गलत है। फ्रैक्शन के कैसे लिखते हैं, फ्रैक्शन, तो इसका जो आंसर होगा बी आंसर होगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन। देखिए इसे में बताना है सिनोनियम बताना है, सिनोनियम मतलब कि सेम। देखिए लिंट क्या होता है, देखिए लिंट का क्या मतलब होता है, फर, सॉरी आंसर ही मेरे से निकल, ए इसका आंसर होगा फर। देखिए लिंट क्या होता है, जब हम क्या बूर आती है, जो हमारे जो स्वेटर होते हैं, देखिए स्वेटर पे कभी कभी बूर आ जाती है, रुई रुई जैसे निकल आते हैं, ठीक है, आ, उसे हम क्या कहते हैं, फर या लिंट कहते हैं। तो जो इसका आंसर होगा सिनोनियम होगा वो ए होगा, F U R. Next question देखते हैं। देखिए इसमें भी हमें क्या बताना है, अप्रोप्रिएट सिनोनियम बताना है। क्या बताना है, अप्रोप्रिएट सिनोनियम। देखिए विस्टफुल, विस्टफुल का मतलब क्या होता है पहले इसको समझिए। देखिए कई बार हम ऐसी चीज़ों के बारे में सोचते हैं जो हो नहीं सकती है, या पास्ट में कोई चीज़ हो गई है अब वो प्रेजेंट में बदल नहीं सकती, उसे हम कहते हैं विस्टफुल। समझ गए। हैप्पी तो हो गया खुशी, ये तो हो ही नहीं सकता, खुश रहना हो गया। शैलो का मतलब होता है, शैलो होता है गहराई बिल्कुल भी ना हो, जिसमें गहराई बिल्कुल भी ना हो वो शैलो होती है। कंटेंडेड क्या होता है, देखिए कंटेंडेड होता है बिल्कुल असंतुष्ट, जो संतुष्ट नहीं है। देखिए कंटेंडेड क्या होता है, बिल्कुल संतुष्ट, जो अपने आप से बिल्कुल संतुष्ट है उसे हम क्या कहते हैं, कंटेंडेड कहते हैं। मैं अपने आप से संतुष्ट हूँ तो हम मैं क्या हूँ, कंटेंडेड हूँ। सोरोफुल क्या होता है, देखिए सोरोफुल होता है दुखी, ठीक है, सोरोफुल क्या होता है, दुखी होता है। तो इसका जो आंसर होगा क्या होगा, इसका आंसर होगा डी, ठीक है। सेम यही बना जो विस्टफुल और जो सिनोनियम क्या होगा विस्टफुल का, सोरोफुल होगा। क्या होगा, सोरोफुल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
देखिए इसमें हमें एंटोनियम बताना है, इसका उल्टा बताना है। देखिए परनीशियस, देखिए परनीशियस क्या होता है? परनीशियस होता है मीन्स हार्मफुल, हानिकारक, घातक, विनाशकारी होता है, ठीक है। नेफरेशियस क्या होता है? देखिए नेफरेशियस का मतलब होता है क्रिमिनल, अपराधी, ठीक है। ये है मालिशियस का मतलब क्या होता है? हार्म, किसी चीज़ को हार्म कर रहा है, किसी समबडी को हार्म करने को क्या कहते हैं? मलिशियस कहते हैं। माल कंटेंट क्या होता है? असंतुष्ट होता है। अगला है बेनिफिशियल क्या होता है? फ़ायदे की चीज़। तो हमें क्या बताना है? एंटोनियम बताना है, अलग बताना है, उल्टा बताना है, तो बेनिफिशियल इसका आंसर होगा। पहले तीन तो नेगेटिव वर्ड शो कर रहे हैं, ये बेनिफिशियली पॉजिटिव वर्ड शो कर रहा है, तो इसका जो आंसर होगा डी आंसर होगा। क्या आंसर होगा? डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए क्वेश्चन को समझिए, सब्स्टिट्यूट बताना है इनका। देखिए close fitting cover for the blade of a knife और स्वॉर्ड। देखिए इसका क्या आंसर होगा बताइए। फिटिंग कवर किसके लिए बताना है? ब्लेड और नाइफ के लिए, या ब्लेड ऑफ ए नाइफ या स्वॉर्ड के लिए, बताइए इसका क्या आंसर होगा। देखिए थोड़ा सा समझिए। देखिए कैरियर क्या होता है? देखिए कैरियर होता है किसी चीज़ को कैरी करने वाला बैग होता है। केस क्या होता है? केस होता है कवर होता है, मोबाइल का कवर हो गया, किसी भी का कवर, किसी भी चीज़ का कवर हो गया। शीथ होता है, देखिए शीथ होता है प्रोटेक्ट लेयर किसी चीज़ पर लगाई जाती है। शील्ड क्या होता है? कवच होता है, रक्षा करने वाला कोई भाग होता है। तो जो इसका जो अप्रोप्रिएट होगा वो होगा सी, इसका आंसर होगा। इंपॉर्टेंट एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए fill in the blank with the most appropriate word. I am sorry to dash on you at this late hour. देखिए इसमें क्या होगा? इंटरप्ट, इंस्ट्रक्ट, इंटरफेस या इंट्रूड। देखिए इसका जो आंसर होगा वो होगा इंट्रूड। देखिए इंट्रूड का आ, मतलब होता है कहीं पे भी पहुंच जाना, तो डी इसका आंसर होगा। जो अप्रोप्रिएट है वो डी इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख, ग्रामेटिकली एरर बताने हैं। These schools is opened only with the motive of earning money. देखिए इसमें क्या ग्रामेटिकली एरर है। देखिए इसमें इज ओपनड, देखिए इज ओपनड नहीं होगा, जब स्कूल्स है तो आर ओपनड होगा, ठीक है, आर ओपनड होगा, तो बी में एरर है, तो बी इसका आंसर होगा। ग्रामेटिकल कौन सा एरर है? बी में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
देखिए फिल इन द ब्लैंक्स करना है। The rose is dash sweetest of all flowers. देखिए जब भी सुपरलेटिव डिग्री लगती है, E S T superlative degree लगती है, ठीक है। जब भी किसी वाक्य में सुपरलेटिव डिग्री के बारे में बात हो रही है तो सुपरलेटिव डिग्री से पहले आर्टिकल जो लगता है द लगता है, ठीक है, द लगता है। बट कब लगता है? जब सभी चीज़ों के बारे में बात की हुई है। यहाँ पे की गई है ऑफ ऑल फ्लावर्स, मतलब कि सभी सर जितने भी फ्लावर है, सभी वर्ग के फ्लावर है, उसके बारे में जिक्र किया गया है, तभी द लगेगा। अदरवाइज सभी वर्ग के बारे में जिक्र नहीं किया गया है तो साउंड के हिसाब से ए या एन लगेगा। तो इसमें क्या लगेगा? द लगेगा, सी इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये तो सभी को आता होगा। Dash apple dash day keep dash doctor away. An apple a day keeps the doctor away, तो इसका ए आंसर होगा। देखिए अगला प्रश्न है कि शय शब्द में कौन सी संधि है। देखिए शय, शयन में बात करें जो ध्वनि आ रही है वो आ रही है शय, शय सॉरी अय आ रही है, ठीक है। शय में कौन सी ध्वनि आ रही है? अय की ध्वनि आ रही है। तो इसका जो आंसर होगा क्या होगा? यदापि स्वर संधि होगा, ए इसका आंसर होगा। देखिए संधि क्या होता है? ध्वनियों का मेल होता है। संधि का मतलब होता है मेल। जब वर्गों के परस्पर मेल से जो तीसरा विकार उत्पन्न होता है उसे क्या कहते हैं? संधि कहते हैं। इंपॉर्टेंट है, आपको बताने हैं संधि के कितने भेद है, वो कमेंट सेक्शन में आपको आंसर बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न है, देयता का पर्यायवाची क्या है? देखिए देयता का पर्यायवाची क्या होता है? देखिए देयता का मतलब होता है देने योग्य, करुणा का मतलब होता है वो होता है कृपा करना, काम का मतलब होता है कार्य, कर्मठ का मतलब होता है कठिन परिश्रम करने वाला, उद्यमी जो होता है। देखिए कर्ज का मतलब होता है ऋण देनदारी वाला। तो इसका जो आंसर होगा डी, इसका आंसर होगा क्या होगा? डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए लकड़ी शब्द में संज्ञा बताइए। देखिए लकड़ी शब्द में कौन सी संज्ञा है बताइए? जातिवाचक, द्रव्यवाचक, समूहवाचक। देखिए जातिवाचक में क्या आता है? जैसे पेड़, देश, नाम नहीं आता है। जैसे पेड़, देश कौन सा है, नाम क्या है, पर्वत, ये जातिवाचक में आते हैं। समूहवाचक में क्या आता है? जैसे बाजार हो गया, सेना हो गई, समूह में है, मेला है, कक्षा है, ये समूह में है तो ये समूहवाचक में आते हैं। द्रव्यवाचक में जैसे आता है दूध, पानी, आ, आपका तांबा, लकड़ी, ये किस में आता है? ये द्रव्यवाचक में आता है। तो इसका क्या आंसर होगा? बी इसका आंसर होगा। द्रव्यवाचक, लकड़ी शब्द किससे है? द्रव्यवाचक से है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
देखिए अगला प्रश्न है, रोहन चित्र बना रहा है, वाक्य में कौन सी क्रिया है, बताइए। देखिए इसमें थोड़ा सा समझते हैं, रोहन चित्र बना रहा है, देखिए थोड़ा सा समझते हैं सकर्मक क्या होता है। देखिए सकर्मक का मतलब होता है कोई ना कोई काम कर रहा है, जहाँ काम या कर्म हो रहा है। अ, अकर्मक का क्या मतलब होता है, अकर्मक क्या होता है, जहाँ काम कर्म नहीं हो रहा है। फिर आता है द्विकर्मक। देखिए द्विकर्मक का मतलब होता है सकर्मक क्रिया का अर्थ स्पष्ट करने के लिए वाक्य में दो कर्म प्रयुक्त होते हैं, उन्हें द्विकर्मक कह, कहते हैं। द्विकर्मक मतलब कि शिक्षक ने विद्यार्थी को पुस्तक की दी, तो यहाँ पे शिक्षक और विद्यार्थी दो कर्म हो रहे हैं। देखिए प्रेरणार्थक क्या होता है, जब कोई काम आ, होना चाहिए, मतलब कि जब कोई काम दूसरों से आ, क्या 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 होता है, दूसरों से करवाया जाता है, उसे प्रेरणार्थक कहते हैं। तो इसका क्या आंसर होगा बताइए, बी इसका आंसर होगा। रोहन चित्र बना रहा है, कुछ कार्य कर रहा है, तो क्या है, सकर्मक इसका आंसर होगा, बी इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए इसमें से स्त्रीलिंग शब्द बताना है, रियासत, दिन, राष्ट्र, राज्य। देखिए दिन जो है, दिन, देखिए पहले दिन से कहते हैं, दिन अच्छा है, हम क्या बोलते हैं दिन अच्छा है, हम ऐसे तो नहीं बोलते दिन अच्छी है, तो दिन अच्छा है। राष्ट्र, देखिए राष्ट्र अच्छा है, ऐसे तो बोलेंगे नहीं राष्ट्र अच्छी है, ठीक है। राज्य, हम राज्य को क्या बोलेंगे, राज्य बहुत बड़ा है, ऐसे तो नहीं बोलेंगे राज्य बहुत बड़ी है। बस सियासत की बात करें तो सियासत बहुत बड़ी बोलते हैं हम, ठीक है, सियासत बहुत बड़ा है ऐसे नहीं बोलते हम, सियासत बहुत बड़ी है ऐसे बोलते हैं। तो इसमें जो स्त्रीलिंग हुआ सियासत हुई, ए इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न है बंदर नाच। देखिए इस क्वेश्चन पढ़िए, बंदर नाच दिखाता है वाक्य में कौन सा कारक है। देखिए कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए, देखिए बंदर क्या कर रहा है, बंदर नाच दिखाता है, कौन नाच दिखा रहा है, बंदर, तो मतलब कर्ता इसका होगा ए, इसका आंसर होगा। इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन शब्द तत्सम शब्द बताइए इनमें से, तो इसका जो आंसर होगा अक्षत होगा, बी इसका आंसर होगा। क्या होगा, बी इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न है उल्लास में, उल्लास के लिए सही संधि विच्छेद को चुनिए। देखिए इसका जो होगा बी इसका आंसर होगा उत प्लस लास। देखिए जब भी आ, क्या लग जाए, हलत लग जाए, जैसे ये लगा हुआ तो के नीचे ये हलत लग जाए तो वो आ, क्या होती है, व्यंजन संधि होती है, ठीक है। क्या होती है, व्यंजन संधि हो, होती है। देखिए संधि के कितने प्रकार होते हैं, तीन प्रकार होते हैं, जैसे स्वर, व्यंजन और विसर्ग। तो इसका जो आंसर होगा बी होगा।
देखिए राजू हमेशा घूमने जाता है, इस वाक्य में हमेशा क्या है? देखिए हमेशा के बारे में समझिए। देखिए हमेशा, देखिए इसका जो आंसर होगा क्रिया विशेषण होगा, पहले तो ये समझ लीजिए बीस का आंसर होगा। देखिए मैं बोलूँ कि मैं हमेशा बर्गर खाता हूँ, मैं हमेशा दिन रात बर्गर खाता हूँ, ये समय को बता रहा है, ठीक है, किस चीज़ को बता रहा है? समय को बता रहा है, तो ये क्रिया विशेषण होगी। क्रिया विशेषण के चार प्रकार होते हैं, वो आपको कमेंट सेक्शन में बताने हैं कौन-कौन से होते हैं। आज के लिए लास्ट क्वेश्चन है, बुरी तरह हारना के लिए सही मुहावरा क्या है? देखिए बुरी तरह हारने का मतलब होता है मुंह की खाना, तो सी इसका आंसर होगा। क्या होगा? सी इसका आंसर होगा। देखिए आज आपके साथ 50 क्वेश्चन हमने डिस्कस किए हैं। कितने? 50 क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हैं तो इस नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं, और कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो भी व्हाट्सएप कर सकते हैं। पीजीटी की आपको ग्रुप डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज के लिए इतना ही। Thank you, have a nice day, God bless you all, bye bye.